उसके कर्म बोल जाए बहुत अच्छा, उसका मुंह मत खुलवाना प्लीज। पता उसका भी कुछ नहीं है। भाई और बहनों, ना मोदी झुका है और ना झुकेगा। और वो लोग जो भारत माता की तरफ और nupur sharma की तरफ ऐसा कुछ स्टेटमेंट दे दिया, फिर क्या करोगे? तो भैया तुम खामोश बने। amit shah गृह मंत्री हैं, कितनी देर लगती है कमिश्नर ऑफ पुलिस ने गलती तो करी है, इतने दिन खामोश क्यों रहा, संज्ञान क्यों नहीं लिया, एफआईआर क्यों नहीं दर्ज हुई, क्या कार्रवाई करी उसने वो बताए कि प्रधानमंत्री को जब इम्तिहान की घड़ी थी, जब उन्हें फैसला लिया जा लेना था और स्पष्ट लेना था, सामने आके ये कहना था कि भाई एफआईआर दर्ज करो, कमिश्नर ऑफ पुलिस को सस्पेंड कर दिया होता तो समझ में आता कि भाई वो सक्रिय हो गए, गिरफ्तारी होनी चाहिए, बुलडोजर पहुंचना चाहिए।
एफआईआर हुई है, कर, कार्रवाई हुई है।
आज वो बुलडोजर कहाँ रह गए? तो जब तुम चंद छोटी-छोटी बातों पे तो बुलडोजर भेज रहे हो, आज बुलडोजर क्यों नहीं भेज रहे भाई? मुझे तो मोदी जी से भी ज़्यादा उनके ऊपर तो एक संवैधानिक जिम्मेवारी है। उनके जो विचारधारा के इस वक्त प्रमुख हैं भागवत, मोहन भागवत साहब, उनकी खामोशी के ऊपर अफसोस हो रहा है।
वकील साहब, इस समय देश में जो कुछ भी चल रहा है उस स्थिति में प्रधानमंत्री का कुछ ना कहना और अगर देख करके भी उसको इग्नोर कर देना, ये महज कोई संयोग है या फिर कोई प्रयोग है? इसको किस तौर पे आप देखते हैं?
ना ये संयोग है ना ये प्रयोग है, ये एक बहुत बड़ा फेलियर है। प्रधानमंत्री के ऊपर एक संवैधानिक जिम्मेवारी है और ख़ासतौर से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संबंधों को बनाए रखने के लिए उनको जिस तरीके का नेतृत्व राष्ट्र को, राष्ट्र को देना था वो उसमें इस वक्त पे असफल हो रहे हैं। ये उनकी इम्तिहान की घड़ी है। देखिए, मैं आपसे फिर ये कह रहा हूँ कि गलती nupur sharma से हुई, वो भावनाओं में बह के हदीस में कही। मैं जितना इस्लाम के बारे में जानता हूँ तो मैं कुरान के बारे में जानता हूँ, तो इसके अंदर सबसे पहले होना ये चाहिए था कि एफआईआर दर्ज होती, पुलिस कार्रवाई करती और बाहर के राष्ट्रों को भी ये लगता कि भाई भारत का कानून अपना काम कर रहा है, तो ये मान लिया जाता कि भाई ठीक है, इनका, इन्होंने जो करा है nupur sharma ने, उसके लिए भारत की सरकार। लेकिन भारत की सरकार की तरफ से ना तो कुछ कहा गया और पुलिस की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं हुई। मैंने पहले भी कहा कि कमिश्नर ऑफ पुलिस जो है दिल्ली का, वो आईपीएस ऑफिसर है, वो विधि का शासन लागू करने के लिए आया है, वो गृह मंत्री के आदेशों का पालन करने के लिए नहीं आया है। तो इस वक्त सबसे पहली जो बात है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे इस बिगाड़ को देखते हुए उसको सस्पेंड किया जाना चाहिए। ऐसा व्यक्ति इतने महत्वपूर्ण पोस्ट पे रह के पुलिस फोर्स का नेतृत्व करे, ये ठीक नहीं है। अगर ये सब काम हो जाते तो आज ये सब नहीं होता। ये घर है आपका।
नहीं, ये, ये चीज़ें शांत रह भी सकती हैं, लेकिन हमारे ही देश के उपराष्ट्रपति हामिद अंसारी जी ने जो है आज बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि ये जो कुछ भी हो रहा है या जो प्रधानमंत्री की जो चुप्पी है, ये संयोग इसके बहुत से मायने हैं। ये बेसिकली एक संयोग नहीं है, इसके बहुत से इसके पीछे मायने हैं। आखिर क्या कहने का वो कोशिश कर रहे हैं? चूँकि आप वकील हैं, बड़ी भली बात ही समझते होंगे।
ये नहीं, ये तो उनसे ही पूछिए कि वो प्रधानमंत्री, लेकिन मेरा अपना मानना ये है कि प्रधानमंत्री को जब इम्तिहान की घड़ी थी, जब उन्हें फैसला लिया जा, लेना था और स्पष्ट लेना था, सामने आके ये कहना था कि भाई एफआईआर दर्ज करो, कमिश्नर और पुलिस को सस्पेंड कर दिया होता तो समझ में आता कि भाई वो सक्रिय हो गए। लेकिन उनकी खामोशी जो है, अब हर चीज़ के लिए वो जिम्मेवार नहीं है। हर चीज़ के लिए वो ये नहीं कहेंगे कि ऐसा करो। हम लोगों ने एक टेंडेंसी बना ली है कि हर चीज़ के लिए कि मोदी जी इसमें करेंगे, मोदी जी ने ही इसे करा है। तो बाकी जो सारी की सारी संवैधानिक व्यवस्था है वो क्या कर रही है? उन्हें तो राजनीतिक नेतृत्व राष्ट्र को प्रदान करना है और उसमें निसंदेह वो इस बार फेल हुए हैं, तभी दूसरे लोगों को मौका मिल रहा है कहने का।
नहीं मतलब एफआईआर हुई तो है कम से कम एफआईआर हुई है कर, कर, कार्रवाई भी
गिरफ्तारी होनी चाहिए, बुलडोजर पहुंचना चाहिए। आज वो बुलडोजर कहाँ रह गए? आप कानून एक चीज और कहता है कि कानून के समक्ष सब बराबर है, सबको समानता का अवसर है। तो जब तुम चंद छोटी छोटी बातों पे तो बुलडोजर भेज रहे हो, आज बुलडोजर क्यों नहीं भेज रहे भाई? इस वक्त तुम्हें बुलडोजर भेज के कार्रवाई सख्त दिखानी चाहिए थी, इस वक्त तुम चुप क्यों हो? तो जो ये तुम्हारी मंशा है, अगर ये राजनीतिक है तो चार छह दिन में राष्ट्र के सामने खुल जाएगी। लेकिन जिस तरीके से इस वक्त अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो दुनिया भर में चल रहा है, उसमें भारत के अंदर इस तरह का उत्पात, उपद्रव, इस तरीके की चीज़ें बहुत खतरनाक हो रही हैं राष्ट्र के लिए। और इससे मेरे को नहीं लगता कि जो विचारधारा इस वक्त सत्ता में है वो जो कहती है उसका उल्टा करती है। मुझे तो मोदी जी से भी ज़्यादा उनके ऊपर तो एक संवैधानिक जिम्मेवारी है, उनके जो विचारधारा के इस वक्त प्रमुख हैं भागवत, मोहन भागवत साहब, उनकी खामोशी के ऊपर अफसोस हो रहा है।
नहीं जो Nupur sharma ने गलती की उसकी लोगों ने निंदा भी की, एफआईआर भी उस पर हुई है, कार्रवाई भी उस पर होगी, लेकिन Nupur sharma के जैसी ही गलती तो अब ये लोग भी दोहराने के लग, लिए लग गए। आज पुलिस की गाड़ी जला दी गई, पुलिस पे पथराव हुआ, कईयों के सर फूटे, कईयों का, तो ये अधिकार इनको, इसको आप किस तौर पे, इसको कैसे आप मतलब समझते हैं, कैसे डिफेंड करते हैं?
भीड़ तंत्र, भीड़ तंत्र, भीड़ को जमा नहीं होने देना चाहिए। भीड़ की मानसिकता बिल्कुल अलग तरीके की होती है और इसीलिए मैं आपसे बारंबार कह रहा हूँ, हमारे आईपीएस, देखिए आप आईएएस आईपीएस में जानते हैं, जब मुझे जूते ठीक कराने होते हैं मुझे बिल्कुल टेंशन नहीं होती। मुझे मालूम होता है मैं मोची की दुकान में जाऊंगा मुझे मोची मिलेगा। मुझे जब बाल कटाने होते हैं मुझे बिल्कुल टेंशन नहीं होती। मुझे ये मालूम है कि मैं नाई की दुकान में जाऊंगा, नाई मिलेगा, बढ़ई नहीं मिलेगा। लेकिन आईएएस और आईपीएस के ऑफिस में घुसने से पहले मुझे बहुत टेंशन होती है। अंदर आईआईटी का इंजीनियर मिलेगा, आईआईएम का मिलेगा, एमए इंग्लिश मिलेगा, एमए हिस्ट्री मिलेगा, एमए पॉलिटिकल साइंस मिलेगा, कौन मिलेगा, एमबीबीएस डॉक्टर मिलेगा, वेटनरी डॉक्टर मिलेगा।
तो इनको जो है जनरल उसमें से उठा के लाया जाता है। ये स्पेसिफिक जॉब करने के लिए नहीं आए होते, इन्हें ट्रेनिंग। तो आज की तारीख में निश्चित तौर पर मैं ये कह सकता हूँ यहाँ बैठकर भी कि आईएएस और आईपीएस की ट्रेनिंग के अंदर कहीं ना कहीं बहुत बड़ी त्रुटि है और उनके ऊपर किसी तरीके से इस तरीके से दबाव लाया जाता है कि वो विधि का शासन लागू करने के बजाय पॉलिटिकल मास्टर्स की इच्छा को लागू करते हैं।
आखिर ये जो चल रहा है पूरा का पूरा विवाद Nupur sharma को लेकर के, कब थमेगा आखिर ये, क्या लगता है आपको?
मुझे लगता है उसकी गिरफ्तारी के साथ थम जाना चाहिए, मुकदमा दर्ज हो जाए, वो जेल चली जाएगी, फिर चार्जशीट आएगी, फिर मुकदमा चलेगा। भारतीय भी बहुत देर तक उफान पे नहीं रहते, दूध भी बहुत देर तक उफान पे नहीं रहता, भारतीय भी नहीं रहते। हम लोग भावुक लोग हैं, मजबूत लोग नहीं हैं। भावनाएँ शांत हो जाएँगी समय के साथ, आप कार्रवाई करते दिखेंगे, भावनाएँ शांत हो जाएँगी। लेकिन चक्कर क्या है कि जब आपके यहाँ भीड़ आ जाएगी, अराजकता आ जाएगी, तो आपके इंटरनल और एक्सटर्नल दुश्मन इसमें सक्रिय हो जाएँगे और वो बारंबार इस आग को भड़काने की कोशिश करेंगे और इसकी कीमत, इसके राजनीतिक परिणाम चाहे कुछ भी निकले, लेकिन इसकी कीमत राष्ट्र चुकाएगा, वो दुर्भाग्यपूर्ण है।
लेकिन जो लोग ऐसा कह रहे हैं, जो लगातार ऐसा कर रहे हैं, आप उनको क्या कहेंगे?
देखो जी, जो भावनाओं से भड़के हुए हैं और भले लोग हैं, उनके लिए ये मैं कहूँगा कि भाई उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। और जो अराजक और उपद्रवी तत्व हैं उनके लिए मैं ये पुलिस से कहूँगा कि वो कार्रवाई करे, क्योंकि ऐसे लोग जब प्लेटफॉर्म पर आते हैं, सामने उनके चेहरे दिखते हैं, वो वक्तव्य दे, देते हैं, लेकिन भरोसा कम ही हुआ। दिल्ली में दंगे हुए, kapil mishra ने वक्तव्य सबके सामने दिए, पुलिस वाला पीछे खड़ा हुआ था, एसीपी, कुछ हुआ? अनुराग ठाकुर ने कितना गंदा स्टेटमेंट दिया, कुछ हुआ? उसने प्रवेश कुमार ने, जो एमपी थे आउटर दिल्ली के, उन्होंने इतना गंदा और भद्दा स्टेटमेंट दिया, कुछ हुआ? चक्कर क्या है कि लोगों के दिल में जो ये भावना भड़का दी गई है, ये बीज डाल दिया गया है कि भारत की सरकार, भारत की पुलिस, भारत का कानून, भारत के न्यायालय में बैठे हुए न्यायाधीश, ये सारे के सारे अब बेकार हो चुके हैं, ये बिक चुके हैं और ये भाजपा के लिए हो चुके हैं। मेरा ऐसा मानना नहीं है। अभी राष्ट्र एक तरफा नहीं हुआ है और भरोसा रखना चाहिए।
लेकिन जिन तीनों लोगों के आपने नाम लिए, कपिल के, प्रवेश वर्मा के, और इनके तो नाम भी नहीं है एफआईआर में।
पहले उन्होंने हरकतें तो ऐसी की थी ना, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई थी। अगर तब कार्रवाई हो जाती तो आज बहुत सारे लोग इस बात को कहते होते कि नहीं, कानून अपना काम करता है, कानून के हाथ बहुत लंबे हैं। आज वो लोग भी सड़क पे हैं जो सड़क पे नहीं होना चाहते।
वो लोग भी सड़क पे मात्र इस वजह से हैं कि वो ये कहते हैं कि जब इनके केस में कुछ नहीं हुआ तो नुपुर के केस में क्या हो जाएगा। तो ये सरकार का काम है, सरकारी संस्थाओं का काम है, ये जुडिशरी का काम है। सो मोटो एक कॉग्निजेंस का क्या मतलब है? ऐसे मामलों पे supreme court कैसे सो जाती है? नेशनल लेवल पे जुडिशरी इस तरीके की फंक्शनिंग कर रही हो, अगर थोड़ा बहुत संविधान पढ़ रखा हो तो उन्हें सो मोटो कॉग्निजेंस लेना चाहिए। लेकिन सुविधा सुख की जीवन अलग होता है।
लेकिन अच्छे दिन आएँगे कैसे? अच्छे दिन लाने वाला तो चुप है।
नहीं, इस वक्त मेरा फिर मान लो वो कहा, उसके कर्म बोल जाए बहुत अच्छा, उसका मुंह मत खुलवाना प्लीज, पता उसका भी कुछ नहीं है। भाई और बहनों, ना मोदी झुका है और ना झुकेगा। और वो लोग जो भारत माता की तरफ और nupur sharma की तरफ ऐसा कुछ स्टेटमेंट दे दिया, फिर क्या करोगे? तो भैया तुम खामोश भले, संवैधानिक संस्थाएं अपना कार्य कर लें,
मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि वो चुप रहे तो उनके चुप रहने से।
अपने कार्य से बोले ना, action speaks louder than words. उनके कर्म, उनके आपके भी कर्म आपके शब्दों से ज्यादा जोर से बोलते हैं। आप धोखा देते रहे और सच सच की बात करते रहे, चार दिन में भेद खुल जाएगा। तो मोदी जी इस वक्त amit shah गृह मंत्री हैं, कितनी देर लगती है कमिश्नर ऑफ पुलिस ने गलती तो करी है, इतने दिन खामोश क्यों रहा, संज्ञान क्यों नहीं लिया, एफआईआर क्यों नहीं दर्ज हुई, क्या कार्रवाई करी उसने वो बताए। मैं वी द पीपल के हिसाब से कह रहा हूं कि ऐसे नौकर को नौकरी से निकाल देना चाहिए।